प्रश्न one, N A N O G R A V का मुख्य उद्देश्य क्या है? एक्सोप्लेनेट के गठन का अध्ययन, बी डार्क मैटर की प्रकृति की जांच करना, सी गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना और उनका अध्ययन करना, डी ब्रह्मांडीय माइक्रोवेव पृष्ठभूमि विकिरण की उत्पत्ति की खोज। उत्तर सी गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना और उनका अध्ययन करना। महाविशाल ब्लैक होल विलीन होने पर गुरुत्वाकर्षण तरंगें उत्पन्न करते हैं। N A N O G R A V ने ग्राउंड आधारित रेडियो दूरबीनों का उपयोग करके 15 वर्षों से अधिक समय से उच्च सटीक डेटा एकत्र किया है। N A N O G R A V द्वारा पता लगाए गए पृष्ठभूमि तरंगें गुरुत्वाकर्षण तरंग निर्माण और प्रसार के दौरान गतिशीलता को समझने में मदद करती हैं। प्रश्न दो, वियना में बाह्य अंतरिक्ष मामलों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? A Antonio Guterres, B Simonetta Di Pippo, C Aarti Holla Maini, D उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर सी आरती होल्ला मैनी। उपग्रह उद्योग में भारतीय मूल की विशेषज्ञ आरती होल्ला मैनी को 28 JUNE 2023 को वियना में UNOSA के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। वह सिमोनेटा डी पिप्पो की जगह लेंगी और उनके पास प्रबंधकीय और वकालत भूमिकाओं सहित अंतरिक्ष क्षेत्र में 25 वर्षों से अधिक का अनुभव है। प्रश्न तीन, दुबई में आयोजित विश्व के पहले अंतर्राष्ट्रीय महिला कबड्डी फाइनल में कौन सी टीम चैंपियन बनी? A Punjab Panthers, B Uma Kolkata, C Delhi Dynamites, D Gujarat Angels. Uttar B Uma Kolkata. Uma Kolkata 28 JUNE 2023 को दुबई में ऐतिहासिक महिला कबड्डी टूर्नामेंट में चैंपियन बनकर उभरी। दुनिया के पहले अंतर्राष्ट्रीय महिला कबड्डी फाइनल में पंजाब पैंथर्स बनाम उमा कोलकाता टीमें शामिल हुई। उमा कोलकाता रुपए एक करोड़ का भव्य पुरस्कार जीतकर चैंपियन बनकर उभरी। पंजाब की टीम ने दूसरा स्थान प्राप्त किया और रुपए पचास लाख का पुरस्कार प्राप्त किया। प्रश्न चार, चंद्रयान तीन कब लॉन्च होने वाला है? ए दस अगस्त 2023, बी तेरह जुलाई 2023, सी पाँच जुलाई 2023, डी इक्कीस अगस्त 2023। उत्तर बी तेरह जुलाई 2023। इसरो के अनुसार भारत का चंद्र अन्वेषण मिशन चंद्रयान तीन तेरह जुलाई को दोपहर दो तीस बजे के आसपास लॉन्च किया जाना है। यह मिशन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा चलाया जा रहा है और इसका उद्देश्य चंद्रमा पर अंतरिक्ष यान को उतारने के लिए महत्वपूर्ण तकनीक का प्रदर्शन करना है। प्रश्न पाँच, हाल ही में कौन से चिकित्सा संस्थान केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के लाभार्थियों को कैशलेस उपचार सुविधाएं प्रदान करने में सक्षम हुए हैं? ए एम्स नई दिल्ली, AIIMS Bhopal, AIIMS Jodhpur, B AIIMS New Delhi, PGIMER Chandigarh, JIPMER Puducherry, C AIIMS New Delhi, Apollo अस्पताल, फोर्टिस अस्पताल, डी।
AIIMS New Delhi, Max health care, Manipal hospital. उत्तर बी एम्स नई दिल्ली, पीजीआईएमईआर चंडीगढ़, जिपमर पुडुचेरी। केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के लाभार्थियों के लिए अब एम्स नई दिल्ली, पीजीआईएमईआर चंडीगढ़ और जेआईपीएमईआर पुडुचेरी में कैशलेस उपचार सुविधाएं उपलब्ध हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सीजीएचएस लाभार्थियों को कैशलेस उपचार की सुविधा प्रदान करने के लिए 27 JUNE 2023 को तीन चिकित्सा संस्थानों के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। प्रश्न छह, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का फाइनल मैच कहाँ खेला जाएगा? A Chennai, B Mumbai, C Kolkata, D Ahmedabad. Uttar D Ahmedabad. ICC पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के कार्यक्रम की घोषणा की गई। वर्ल्ड कप की शुरुआत 5 अक्टूबर को इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच अहमदाबाद में मैच से होगी। फाइनल मैच भी 19 नवंबर को अहमदाबाद में ही खेला जाएगा। भारतीय क्रिकेट टीम अपना पहला मैच 8 अक्टूबर को चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलेगी। बहुप्रतीक्षित भारत पाकिस्तान मैच 15 अक्टूबर को अहमदाबाद में होगा। इन टीमों के बीच आखिरी मुकाबला 2019 विश्व कप के दौरान हुआ था और भारत विजयी रहा था। वर्ल्ड कप में कुल 10 टीमें हिस्सा लेंगी। प्रश्न सात, टोल प्लाजा पर सहज क्रॉसओवर प्रदान करने के लिए FASTAGS द्वारा किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? ए जीपीएस तकनीक, बी ब्लूटूथ तकनीक, सी रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान तकनीक, डी चुंबकीय पट्टी प्रौद्योगिकी। उत्तर सी रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान तकनीक। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 27 JUNE 2023 को कहा कि FASTAGS के उपयोग से टोल प्लाजा पर इंतजार के कारण बर्बाद होने वाले ईंधन खर्च में सत्तर हजार करोड़ रुपये की बचत हुई है। प्रश्न आठ, किस शहर ने विशेष ओलंपिक विश्व खेल 2023 की मेजबानी की? A Berlin, Germany, B Delhi, Bharat, C London, United Kingdom, D Tokyo, Japan. Uttar A Berlin, Germany. Special Olympic World Games 2023 का आयोजन 17 जून से 25 JUNE 2023 तक बर्लिन, जर्मनी में किया गया था। भारत की कुल पदक तालिका 202 पदक तक पहुंच गई, जिसमें छिहत्तर स्वर्ण पदक शामिल हैं। भारत ने सत्तावन कोचों के साथ एक सौ अट्ठानवे एथलीटों का दूसरा सबसे बड़ा दल भेजा, जिन्होंने नौ दिवसीय आयोजन के दौरान 16 खेलों में प्रतिस्पर्धा की। प्रश्न नौ, किस भारतीय महिला युगल जोड़ी ने ट्यूनिस में विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर टूर्नामेंट 2023 जीता? ए सुतीर्था मुखर्जी और यहिका मुखर्जी, बी सौजन्या बाविसेट्टी और ऋतुजा भोसले, सी रिया भाटिया और ऋतुजा भोसले, डी सुतीर्थ मुखर्जी और रिया भाटिया। उत्तर ए सुतीर्था मुखर्जी और यहिका मुखर्जी। भारतीय महिला युगल जोड़ी सुतीर्था मुखर्जी और यहिका मुखर्जी ने 27 JUNE 2023 को ट्यूनिस में विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर टूर्नामेंट जीता। उन्होंने फाइनल में मियू किहारा और मिवा हरिमोटो की जापानी जोड़ी को हराया। भारतीय जोड़ी ने फाइनल मैच तीन एक के स्कोर से जीता। इस जीत ने उन्हें चालू वर्ष में कंटेंडर खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बना दिया।
प्रश्न 10, दीक्षा डागर ने चेक लेडीज ओपन 2023 गोल्फ खिताब जीता। उसने किस अनोखी चुनौती या स्थिति पर काबू पा लिया है? ए. दृष्टि हानि, बी. श्रवण हानि, सी. शारीरिक विकलांगता, डी. भाषा बाधा। उत्तर बी. श्रवण हानि। प्रतिभाशाली गोल्फर दीक्षा डागर ने 25 JUNE 2023 को चेक लेडीज ओपन में अपना दूसरा लेडीज यूरोपियन टूर खिताब जीता। उन्होंने अपना पहला एलईटी खिताब 2019 में अपने शुरुआती वर्ष के दौरान जीता। दीक्षा 2021 में लंदन में अरामको टीम सीरीज की विजेता टीम का भी हिस्सा थी। वो 2023 में एलईटी जीतने वाली दूसरी भारतीय बन गई। अदिति ने सीजन की शुरुआत में मैजिकल केन्या लेडीज जीता था। दीक्षा का जन्म सुनने में अक्षमता के साथ हुआ था और छह साल की उम्र से वो श्रवण यंत्र पहन रही है। ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए।